देखिए, अगर आपने भी बिहार से इंटरमीडिएट पास किया हुआ है तो आपके लिए जो है बिहार गवर्नमेंट के द्वारा जो है बहुत बढ़िया स्कीम चलाई जा रही है, जिसके माध्यम से 4 लाख रुपए तक का जो लोन है वो आपको हायर एजुकेशन के लिए दिया जाएगा। और इसके साथ ही साथ टेक्निकल आप कोर्स करते हैं तो आपको अलग से पैंतीस हज़ार रुपये जो है लैपटॉप खरीदने के लिए दिए जाएंगे। और साथ ही साथ यहाँ पे आप पढ़ाई करते हैं, जो भी हायर एजुकेशन करेंगे उसमें जो भी आपका पठन पाठन का सामग्री होता है वो खरीदने के लिए प्रत्येक साल दस हज़ार रुपये की सहायता राशि दी जाएगी। इसका जो ऑनलाइन आवेदन है वो लिए जा रहे हैं, हर साल जो है आवेदन यहाँ पे लिए जाते हैं। इस साल भी इसका जो आवेदन है ना यहाँ पे लिए जा रहे हैं। इस video में बताएंगे कि इसका बेनिफिट जो है कौन से स्टूडेंट को मिलेगा, यानी कि आपने बारहवीं पास किया हुआ है तो आपको जो है किस आधार पे लोन आपको देखने को मिलेगा, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा, किस तरह से आपको चुकाने होंगे और किस तरह से लैपटॉप खरीदने के लिए आपको पैसा यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो चलिए आज का video शुरू करते हैं। बारहवीं उत्तीर्ण कर लिया हुआ है या फिर आप पॉलिटेक्निक के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो दसवीं उत्तीर्ण कर लिया हुआ है और बिहार राज्य के विद्यार्थी हैं और आर आई की पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको जो है 4 लाख रुपए तक का जो लोन है ना वो सरकार आपको देगी, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनके पास पैसे नहीं होते हैं तो कहीं ना कहीं जो हायर एजुकेशन है वो नहीं ले पाते हैं। तो आपको जो निराश नहीं होना है, आपके पास बहुत ही अच्छा स्कीम है जो कि सरकारी स्कीम है, बैंक का इसमें कोई भी रोल नहीं रहता है, सीधे जो सरकार आपको 4 लाख रुपए तक की जो लोन है ना वो उपलब्ध करवाती है, ठीक है। इसमें देखेंगे तो बताया गया है कि जो आपको 4 लाख रुपए मिलेगा ना उसके एक्स्ट्रा भी आपको पैसे मिलते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर आप कोई तकनीकी पाठ्यक्रम करते हैं, जैसे कि जो टेक्निकल टेक्नोलॉजी वाला कोर्स होता है वो करते हैं तो आपको जो है पैंतीस हज़ार रुपया लैपटॉप खरीदने के लिए दिए जाएंगे। और पठन जो लेखन सामग्री होता है वो खरीदने के लिए आपको दस हज़ार रुपया जो है प्रति वर्ष जो 4 लाख रुपया लोन मिलेगा उसके एक्स्ट्रा आपको ये दी जाती है, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया स्कीम है, इसके तहत हर विद्यार्थी को बेनिफिट लेना चाहिए और बाद में पैसे कमाकर इसको आप चुका भी सकते हैं। बाकी हम उम्र सीमा की बात करें तो आपका जो उम्र सीमा है ना अधिकतम जो है 25 साल होनी चाहिए। अगर आप पीजी स्तर के पाठ्यक्रम के लिए फॉर्म भरेंगे तो 30 वर्ष अधिकतम आपका उम्र होनी चाहिए, फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी बताया गया है कि अगर आपने व्यावसायिक एवं सामान्य पाठ्यक्रम के अलावा पॉलिटेक्निक एवं आईटीआई पाठ्यक्रम के लिए भी आपको बेनिफिट मिल जाएगा। यानी कि मान लीजिए आप दसवीं के बाद पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं, आईटीआई करना चाहते हैं तो उस पर भी लोन ले सकते हैं, ठीक है। बाकी बताया गया है कि जो भी बच्चे लोन लेंगे उनको जो है चार परसेंट जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे देना होगा, जो कि सिंपल रेट इंटरेस्ट आपका लगने वाला है, रेट ऑफ इंटरेस्ट। महिला, दिव्यांग, ट्रांसजेंडर के जो भी लोग हैं, जो भी महिलाएं हैं, जो भी कोई व्यक्ति है तो उनको जो है एक परसेंट ही सालाना यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट देना होता है, सिंपल रेट, ठीक है। कोई भी आपका चक्रवृद्धि चक्रवृद्धि ब्याज नहीं लगता है, सिंपल आपको इंटरेस्ट यहाँ पे देना होता है। और आपका जो भी ब्याज होता है ना वो जैसे कि मान लीजिए आप कोर्स करके निकलेंगे उसके एक साल के बाद जो आपको पैसे हैं ना वो चुकाने होते हैं। और कई बार देखते हैं कि मान लीजिए आप कहीं आपका जॉब नहीं लगा कोर्स करने के बाद, कई सारे ऐसे समस्या हो सकता है, तो उस कंडीशन में आपको जो है तीन वर्षों तक यहाँ पे छूट मिल सकती है कि तीन वर्षों तक आपसे कोई भी ना रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया जाएगा और ना ही आपसे पैसे वापस मांगे जाएंगे। तीन वर्ष के बाद भी आप चाहें तो पैसे को चुका सकते हैं और आप चाहें तो एक बार में भी पैसे को यहाँ पे दे सकते हैं समय से पहले, तो आपको जो है सरकार यहाँ पे छूट भी देगी, ठीक है। तो इसका सबसे बढ़िया अच्छा चीज़ है कि अगर आपके पास एक बार पैसे होते हैं तो एक बार भी जमा कर सकते हैं, नहीं तो इंस्टॉलमेंट में अपना पैसा को जमा करवा सकते हैं। सभी जाति, धर्म, कोटि, लिंग, धर्म और आय समूह के जो भी विद्यार्थी हैं उनको बेनिफिट मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप इसी कैटेगरी से आते हैं तो बेनिफिट मिलेगा, किसी भी कैटेगरी से आप आते हैं, किसी भी जाति धर्म से हैं, कोई भी आपका आय समूह है उससे मतलब नहीं है, सरकार आपको बेनिफिट देगी, ठीक है। बताया गया है कि कुशल युवा कार्यक्रम की योजना के तहत जो भी लाभार्थी अगर मान लीजिए कोई केवाईपी भी किया हुआ है और वो चाहता है हायर एजुकेशन लेने के लिए, तो bihar student credit card योजना का जो लाभ है वो लेकर अपना जो हायर एजुकेशन है वो कर सकता है। तो मैंने पूरी जानकारी बताया। अब मान लीजिए आपको फॉर्म को भरना है, इसका बेनिफिट लेना है तो कैसे लेंगे, उसके लिए आपको जो है easy to net dot com search करना है, इसको ओपन करना है और यहाँ पे सर्च करना है bihar student credit card योजना, ठीक है। तो आपके सामने ये वाला देखेंगे लिंक यहाँ पे देखने को मिलेगा जिसमें सभी जानकारी बता दी गई है। आपको जो है 4 लाख रुपए तक का लोन मिलता है, बारहवीं पास है तो फॉर्म को भर सकते हैं। उम्र जो है 25 से अधिक आपका नहीं होनी चाहिए। बाकी हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आप बिहार के अस्थायी निवासी होनी चाहिए, ठीक है। इस योजना के तहत छात्र और छात्राएं दोनों को बेनिफिट मिलेगा। बारहवीं पास हैं और आय के पढ़ाई करना चाहते हैं, हायर एजुकेशन लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लोन ले सकते हैं। बाकी हम डॉक्यूमेंट की बात करें तो आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड, शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र, उच्च शिक्षण संस्थान में नामांकन प्रमाण पत्र, जहां पे एडमिशन करवाना चाहते हैं, जहां आप किसी प्रकार की कोर्स करना चाहते हैं वहां का जो नामांकन प्रमाण पत्र होता है वो आपको देना होगा। निवास, आय, बैंक पासबुक, मोबाइल नंबर, विद्यार्थी तथा उनके माता पिता के गारंटर का फोटो, यानी कि जो भी आपके माता पिता सह आवेदक बनेंगे तो उनका एक फोटो, दो फोटो आपको देना होगा। विद्यार्थी का अभिभावक के बैंक खाते का छः महीने का जो है स्टेटमेंट भी आपको देना होगा और, और आवेदनकर्ता एवं आवेदनकर्ता का जो है फोटो भी आपको यहाँ पे देना होगा। तो इस तरह से सारी जानकारी यहाँ पे बताई गई है, तो ये सारे डॉक्यूमेंट आपके पास होनी चाहिए। फॉर्म भरने के लिए नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक मिलेगा, जिस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपना जो रजिस्ट्रेशन है करके जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म कैसे भरना है उसके लिए हमने अलग वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो को चेकआउट कर लीजिएगा। फॉर्म भरने के बाद जो भी आपका महत्वपूर्ण दस्तावेज है उसको लेकर अपना जो भी डीआरसीसी ऑफिस होता है, यहाँ पे आप कॉन्टेक्टर्स के बटन पर क्लिक करके उसकी जानकारी भी निकाल सकते हैं कि कौन से ज़िले से आते हैं, तो वहाँ पे डीआरसीसी ऑफिस कहाँ है और उनके मैनेजर का नेम क्या है, उनका मोबाइल नंबर क्या है, उनसे भी संपर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पे जाकर आपको जो है अपना वेरिफिकेशन करवाना होता है और उसके बाद अप्रूवल मिलने के बाद जो भी पैसे होते हैं सीधे जहाँ भी आप हायर एजुकेशन करते हैं उस इंस्टीट्यूट में पैसे ट्रांसफ़र किए जाते हैं और आपको समय समय बेनिफिट मिलता रहता है।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है पूरी जानकारी आपके साथ शेयर कर दिया कि जो bihar student credit card योजना है इसके माध्यम से किस तरह से हायर एजुकेशन के लिए आप 4 लाख रुपए तक का जो लोन है ना वो बिहार सरकार के द्वारा ले सकते हैं। बहुत सारे बच्चे जो है इसका लोन का जो उपयोग है वो करके जो है अपना पढ़ाई कर रहे हैं। अगर आपके पास भी पैसे नहीं है तो इसका बेनिफिट आप ले सकते हैं। बाकी इसका जो डिटेल्स video है उसको देखना है तो हमने बना दिया हुआ है, आई बटन में आपको लिंक मिलेगा जिसको जाकर चेकआउट कर सकते हैं।